अतीक हमत के खुंखार शूटर की गल्फ्रेंड खोले की सबसे बड़ा राज योगी की पुलिस ने किया परदाफाश पीले कप्रे वाली लड़की बना रही थी लाइब वीडियो अतीक हमत के कमरे में चल रहा था टेली कास्ट एक गल्फ्रेंड पीले शूट वाली लड़की और बोरी भर सिक के शूट आउट के कुछ घंटे पहले क्या हुआ था अतीक हमत जो चार आथा क्या यूपी पुलिस ने वही गल्ती कर दी यूपी पुलिस अतीक हमत के गुर्गया और शूटरों के पीछे भाग रही है पुलिस का दिमाग खराब कर दिया है अतीक हमत के शार्प शूटर जिस वक्त शूट आउट कर रहे थे पीले रंगवाली ये लड़की बिना किसी खौफ के अपने कैमरे में लाइफ दस्वीरे कैद कर रही थी जहां जहां पर क्राइम सीन हुआ वहां पर ये लड़की दिखती रही इसके बाद भी लड़की कई बार दिखी लेकिन पुलिस की पकड़ में नहीं आई दावा किया जारा कि जिस वक्त उमेश पाल का शूट आउट प्रियागराज में हो रहा था इस लड़की ने लाइव स्टीमिंग के जर्ये गुजरात में बैठे अतीक एमद तक पूरा लाइव शूट आउट दिखा रही थी उमेश पाल शूट आउट में शामिल सदाकत को मुस्लिम चात्रावास से गृफतार किया गया सदाकत को सरगना बताया जा रहा है जिसने पूरी प्लानिंग को अंजाम दिया और हतियार से लेकर गोला बारूद और जगए का मुआइना किया था इसी हॉस्टल के 36 नंबर कमरे में पूरी साजिश रची गई थी जहां पर अतीक का बेटा मौजूद था और बताया जा रहा है कि अतीक एहमद फोन पर लाइफ था वारदात के दोरान सफेद शर्ट वाले गुड़ो मुस्लिम की तस्वीर वाइरल हुई थी अब यूपी पुलिस ने खुलासा करते हुए बताया है कि शूट आउट से पहले गुड़ो शागंज में अपनी एक प्रेमका से मिलने गया था कहा जा रहा कि प्रेमका के कई बच्चे भी हैं ऐसे में गुड़ो की गलफ्रेंड को यूपी पुलिस तलाश रही है जिसका अभी तक कोई सुराग नहीं मिल पाया है लेकिन असली खेल इस पीले कपड़ो वाली लड़की ने किया पीले शूट वाली ये लड़की कौन थी पुलिस को अभी तक इसके बारे में कुछ भी पता नहीं चल पाया है हैरानी की बात ये है कि बुदवार को जब चकिया में अतीक के करीमी जफर एहमत का घर गिराय जा रहा था तो उस दोरान भी बुर्णोजर एक्शन का ये वीडियो बना रही थी पुलिस ने जब इससे पूस्ताज करनी चाही तो इससे पहले ये स्कूटी लेकर भाग गई 24 फरवरी की शाम जिस समय बेगू सरा इलाके में गोलिया चल रही थी शूटरों की कार के ठीक पीछे पिले सूट वाली ये लड़की खड़ी थी बाकी सभी भाग गए थे सड़क खाली हो गई थी लिकिन यहाँ पर ये वीडियो लगातार रिकॉड करती रही हर जगे पर इस लड़की का दिखना सिर्फ इतिफाक नहीं हो सकता है और अगर ये इतिफाक भी था तो पुल्स को देखकर ये लड़की कहां छिप गई दावा किया जारा की शूट आउट से लेकर हर तस्वीर ये लड़की एक खास एप के जर्ये अतीक एमद और उसके भाई अश्रप को दिखाती है अतीक एमद के करीबी के घर में जब उधवार को बुल्डोजर चल रहा था उस दोरान वी लड़की वहां पर मौझूद थी बुल्डोजर कारवाई के दोरान जर्मनी की बनी दो राइफले और एक तलवार मिली है इसके साथ ही 5 और 10 रुपए के सिक्के बोरी भर मिले है अतीक एमद को पहले से पता था कि हो जो करने जा रहा है उसके बाद उसे योगी नहीं छोड़ेंगे फिर ऐसी वादात को अंजाम क्यों दिया गया कहीं ऐसा तो नहीं कि अतीक एमद ने जो प्लानिंग की थी यूपी पुलिस ठीक वैसा ही कर रही है छोटे छोटे गुर्गों का एंकाउंटर करने और पकड़ने में यूपी पुलिस उलची हुई है लेकिन प्लानिंग कुछ और है जिसे ना योगी समझ पाए और ना ही यूपी पुलिस सवाल ये भी है कि आकिर यूपी पुलिस इस पीले कपड़े वाली लड़की को अब तक क्यों नहीं पकड़ पाई है कहीं ऐसा तो नहीं कि लड़कियों को मोरा बनाकर इस बारतीक एहमद ने कोई बड़ी प्लानिंग कर डाली है वैसे आपकी क्या राहे कॉमेंट बॉक्स पर लिकर बता सकते हैं योगीयों के लिए फिर रिपॉर्ट